Welcome to our YouTube channel, I am Anish Kumar. तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे complex analysis का एक इम्पॉर्टेंट ज्योमेट्रिकली रिप्रेजेंटेशन, जिसको हम लोग stereographic projection बोलते हैं। ये complex analysis के स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। इस ऐसे complex analysis जो होता है टोटली ज्योमेट्री होती है, जैसे Topology एक टोटली ज्योमेट्री होती है, उसी तरह complex analysis को हम लोग ज्योमेट्रिकली रिप्रेजेंट कर सकते हैं। बहुत से कॉलेज यूनिवर्सिटी में मास एमएससी में पढ़ाया नहीं जा, जाता है और ये पीएचडी एंट्रेंस NET GATE के क्वेश्चन को सॉल्व करने के पॉइंट ऑफ व्यू से इसकी जानकारी होनी काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। Complex analysis की शुरुआत काफ़ी स्टैंडर्ड बुकों में, किताबों में ये इसी से की जाती है। इसके पहले थोड़ा बहुत होता है कॉम्प्लेक्स जो हम लोग ट्वेल्थ लेवल में पढ़ते हैं, ग्रेजुएशन में पढ़ते हैं कि उसका रूट निकालना, रूट ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर। तो complex analysis just real analysis का एक्सटेंडेड वर्जन है। Complex analysis में हम लोग भी वो सब प्रॉपर्टी पढ़ते हैं जो Real analysis में जैसे Limit point, limit, continuity, differentiability पढ़ा जाता है। उसी तरह कॉम्प्लेक्स प्लेन के कुछ रीजन में कॉम्प्लेक्स फंक्शन के ये सब प्रॉपर्टी को पढ़ा जाता है। तो वो चीज़ आगे हम लोग डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं stereographic projection. तो लाइक रियल, रियल नंबर को इन्फिनिटी से मर्ज कर दिया जाए तो वो एक्सटेंडेड रियल नंबर लाइन बन जाता है। उस तरह complex plane together with the point at infinity, complex plane में इन्फिनिटी को इंक्लूड कर दे तो वो एक्सटेंडेड कॉम्प्लेक्स प्लेन बन जाता है। और इसी एक्सटेंडेड कॉम्प्लेक्स प्लेन का हम लोग एस्फेरिकल रिप्रेजेंटेशन पढ़ेंगे। तो वो होता क्या है, तो जैसे पूरे वर्ल्ड को एक ग्लोब भी एक स्फेयर होता है, उसके टर्म में रिप्रेजेंट किया जा, किया जाता है। हम लोग देखते हैं कि कोई भी बड़ा से बड़ा स्पेस भी ग्लोब में होता है, उसे हम लोग माइक्रो, बड़े माइक्रोस्कोप से विजुअलाइज कर सकते हैं। उसी तरह कॉम्प्लेक्स प्लेन को हम लोग एक स्फीयर से रिप्रेजेंट करते हैं, तो उसको समझते हैं वो होता क्या है। तो विजुअलाइज करने के लिए आप टेबल पे, कोई भी टेबल है वो एक प्लेन का काम करेगा, उसके ऊपर एक कोई बॉल रख दीजिए, या फुटबॉल या बॉल। तो क्या होगा कि टेबल के हर एक पॉइंट के करस्पॉन्डिंग बॉल पे जो भी रखा हुआ है उस, उस पे एक पॉइंट मिलेगा। उसे विजुअलाइज करने के लिए आप क्या कीजिए कि टेबल के किसी पॉइंट से एक नीडल लीजिए, बड़ा सा सुई जिसको बोलते हैं हम लोग, हाँ, वहाँ से उसको स्फीयर में होल कीजिए तो उसके करस्पॉन्डिंग एक पॉइंट मिल जाएगा। इसके पहले ये जानना ज़रूरी है कि स्फीयर कैसे बना। जैसे कोई भी रियल लाइन लिए उसको अगर हम लोग बेंड कर दे तो माइनस इन्फिनिटी प्लस इन्फिनिटी एक जगह बेंड हो जाएगा, वो एक सर्किल बन जाएगा। उसी तरह कॉम्प्लेक्स प्लेन है तो कॉम्प्लेक्स प्लेन के सारे Boundary पॉइंट को एक जगह मर्ज कर दिया जाए तो वो सारे Boundary points इन्फिनिटी का काम करेंगे। पूरा बड़ा कॉम्प्लेक्स प्लेन है तो वो एक पॉइंट पे मर्ज हो जाएगा, जिसको हम लोग पॉइंट एट इन्फिनिटी और स्फीयर का नॉर्थ पोल बोलते हैं, वो नॉर्थ पोल होता है। तो सिमिलरली यहाँ पे हम डायग्राम मैंने बनाया है कि एक कॉम्प्लेक्स प्लेन है और उसके ऊपर एक स्फीयर रखा हुआ है। तो इस कॉम्प्लेक्स प्लेन में एक पॉइंट जेड है, उसको अगर नॉर्थ पोल से मिलाते हैं तो स्फीयर के एक पॉइंट पे कट करता है, इंटरसेक्ट करता है। तो वही इस कॉम्प्लेक्स के प्लेन के इस पॉइंट के करस्पॉन्डिंग एक पॉइंट जो पी मिला वो इसका करस्पॉन्डिंग पॉइंट स्फीयर में मिला। उसी तरह कॉम्प्लेक्स प्लेन के हर एक पॉइंट के करस्पॉन्डिंग स्फीयर में एक पॉइंट मिलेगा जब हम नॉर्थ पोल से मिलाएँगे। अब सोचेंगे कि नॉर्थ पोल से क्यों मिलाया जाता है, जब मैंने पढ़ा था तो ये बताया नहीं गया था, तो मैंने सोचा कि कोई भी पॉइंट से एक लाइन को ले जाते हैं और चलते जाते हैं चलते जाते हैं तो इन्फिनिटी पे जाया जा सकता है, तो इन्फिनिटी पे टच होता है। उसी तरह हम लोग इन्फिनिटी में मिला रहे हैं, इन्फिनिटी पे जा रहे हैं, तो यहाँ पे जो एक्सटेंडेड कॉम्प्लेक्स प्लेन को स्फीयर से रिप्रेजेंट किए तो यहाँ पे कॉम्प्लेक्स प्लेन का इन्फिनिटी नॉर्थ पोल हुआ, इसलिए कॉम्प्लेक्स प्लेन के किसी पॉइंट को जो नॉर्थ पोल से मिलाते हैं तो स्फीयर के नॉर्थ पोल के अलावा किसी एक पॉइंट पे इंटरसेक्ट करता है, तो वो पॉइंट ही स्फीयर का कॉम्प्लेक्स प्लेन के उस पॉइंट के करस्पॉन्डिंग पॉइंट हुआ। विजुअलाइज करने के लिए आप देख सकते हैं, जैसे ये कॉम्प्लेक्स प्लेन है, उसके ऊपर एक स्फीयर रखा हुआ है, जस्ट टच करके पास कर रहा है, तो उसके एक हर एक पॉइंट के करस्पॉन्डिंग नॉर्थ पोल से मिला रहे थे एक पॉइंट को कट कर रहा है, इस पॉइंट के करस्पॉन्डिंग यहाँ पे कट कर रहा है, तो इस, इस तरह से ये कट करता है। तो हाँ, एक्सप्लेन करते हैं। To each point Z in the plane there correspond exactly one point P on the surface of the sphere. The point P is the point where the line through Z and the north pole N intersect the sphere. Each point plane के सारे पॉइंट, कोई भी पॉइंट कोई भी जेड है तो उसको नॉर्थ पोल से मिलाते हैं तो स्फीयर के एक पॉइंट पे कट करता है। और क्या होगा कि हम लोग अगर स्फीयर पे कोई पॉइंट लें और स्फीयर के पॉइंट को नॉर्थ पोल से मिलाते हुए आगे इधर बढ़ेंगे तो वो प्लेन को भी एक पॉइंट पे कट करेगा, प्लेन को एक पॉइंट पे टच करेगा। तो वो यहाँ पे स्फीयर के भी किसी पॉइंट के करस्पॉन्डिंग एक पॉइंट प्लेन में मिल रहा है, एक्सटेंडेड कॉम्प्लेक्स प्लेन में मिल रहा है। To each point P on the surface other than the north pole of a sphere there correspond exactly one point Z in the plane. तो वही कि स्फीयर के किसी एक पॉइंट के करस्पॉन्डिंग भी प्लेन में एक पॉइंट मिलेगा। और नॉर्थ पोल का क्या होगा, नॉर्थ पोल कहाँ पे मर्ज करेगा, तो नॉर्थ पोल जो होता है पॉइंट एट इन्फिनिटी होता है। तो वही कि by letting the point N of the sphere correspond to the point at infinity on the extended complex plane. जो नॉर्थ पोल है स्फीयर का वो जो है कॉम्प्लेक्स प्लेन के इन्फिनिटी को करस्पॉन्ड करता है। तो हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं कि कॉम्प्लेक्स प्लेन के किसी भी पॉइंट के लिए स्फीयर पे एक पॉइंट मिल रहा है और स्फीयर के किसी भी पॉइंट के लिए कॉम्प्लेक्स प्लेन में एक पॉइंट मिल रहा है। तो यहाँ पे वन वन करस्पॉन्डेंस हम लोग देख पा रहे हैं, इसके एक पॉइंट के लिए इसके, इसमें एक पॉइंट, इसमें एक पॉइंट पे लिए, इसमें एक पॉइंट। तो the one one correspondence, thus we obtain a one to one correspondence between by letting the point N of the sphere correspond to the point and infinity of the extended complex plane. Thus we obtain a one to one correspondence between the points of a sphere and the points of the extended complex plane. ठीक है, तो जो स्फीयर है उसको हम लोग रीमान स्फीयर बोलते हैं। Sphere is known as Riemann sphere and the correspondence is called stereographic projections. ये जो वन वन करस्पॉन्डेंस हुआ कॉम्प्लेक्स प्लेन और स्फीयर के बीच, उसको, उसको ही हम लोग Stereographic Projection बोलते हैं। ये सारा हम लोग देखें कि, अ, ज्योमेट्रिकल रिप्रेजेंटेशन एक और देख सकते हैं आप केस कि कोई अगर स्फीयर को हम लोग कॉम्प्लेक्स प्लेन के Upper half sphere complex plane के ऊपर है और लोअर हाफ नीचे है, तो उसके करस्पॉन्डिंग भी इस कॉम्प्लेक्स प्लेन के एक पॉइंट के करस्पॉन्डिंग स्फीयर में एक पॉइंट मिलेगा, सेम चीज़ होगा इसमें भी। तो ये था geometrical representation of, geometrical representation of stereographic projection. अब इस चीज़ को हम लोग मैथमेटिकली देखेंगे, ये तो सा ज्योमेट्रिकली, मैथमेटिकली मतलब कोई भी एक पॉइंट लिए प्लेन में तो उसके करस्पॉन्डिंग पॉइंट मिलेगा क्या, वो फाइंड कैसे होगा, उसका डेरिवेशन क्या होगा। तो ये डेरिवेशन काफ़ी इम्पॉर्टेंट है इंटरव्यू पॉइंट ऑफ व्यू से, कहीं पे आप इंटरव्यू देने जाते हैं complex analysis में तो ये सब पूछा जाता है। तो ये हम लोग एक दो केस यहाँ पे कंसीडर होगा। एक केस में upper half part of sphere complex plane के ऊपर है, lower half part complex plane के नीचे है। तो क्या हुआ कि अगर कोई भी यूनिट डिस्क लेते हैं, ले यूनिट डिस्क रेडियस वन से कम होगा तो वो जो है सारा region southern part of sphere को, को करस्पॉन्ड करेगा। और अगर हम यूनिट डिस्क एक रेडियस से ज़्यादा लेते हैं तो वो नॉर्दर्न पार्ट ऑफ स्फीयर को करस्पॉन्ड करेगा। अगर सर्किल ले लेते हैं मॉड जेड इजकल टू वन तो वो कॉन्साइड कर जाएगा। अगर इन्फिनिटी लेते हैं कॉम्प्लेक्स प्लेन पे तो वो नॉर्थ पोल को करस्पॉन्ड करेगा। तो हम लोग यहाँ पे मैथमेटिकल डेरिवेशन देखते हैं कि प्लेन के किसी भी पॉइंट के करस्पॉन्डिंग स्फीयर पे पॉइंट आएगा क्या, उसका मैथमेटिकल फार्मूला क्या होगा। तो ये जो इक्वेशन है, equation of line P P dash, ये जो है लाइन वो थ्री डी स्पेस में है। तो थ्री डी स्पेस में दो पॉइंट से जाता हुआ लाइन का इक्वेशन हम लोग जानते हैं, ट्वेल्थ में पढ़ा जाता है थ्री डी स्पेस में। तो the equation of line P P dash passing through zero zero one and X Y zero which contain X Y Z is x minus zero x minus zero, जो हम लोग जानते हैं कि दो पॉइंट एक्स और एक्स वन है तो x minus x one upon direction ratio, y minus I one upon direction ratio. Direction ratio जो होता है वो दो पॉइंट के डिफरेंस से निकाला जाता है। तो हम लोग लाइन का इक्वेशन लिख सकते हैं और सारे वैल्यू इक्वल है तो इसको किसी एक पॉइंट से, एक पैरामीटर से मान लेते हैं, एक पैरामीटर वैल्यू मान लेते हैं। तो इसको आगे डिराइव करेंगे तो x equal to T x, y equal to T Z equal to one minus T. और ये जो पॉइंट है, करस्पॉन्डिंग जो पॉइंट आया स्फीयर में, वो स्फीयर पे है, स्फीयर के बाउंड्री पे है, तो स्फीयर के इक्वेशन को भी ये सेटिस्फाई करेगा। तो सपोज स्फीयर का हम लोग जानते हैं स्फीयर का इक्वेशन जो होता है ऑरिजिन से पास करता हुआ यूनिट रेडियस का स्फीयर का इक्वेशन दिस होता है। तो ये जो पॉइंट है ऐसा स्फीयर को सेटिस्फाई करेगा। तो ये therefore x square y square z square is equal to one हो जाएगा। अब जो हम लोग एक लाइन के इक्वेशन से जो वैल्यू लाएँ उसको इसमें पुट कर देंगे, सॉल्व करेंगे आगे तो t is equal to zero आएगा और एक दो कंडीशन बनेगी। अगर t is equal to zero लेते हैं तो जो हम लोग फर्स्ट इक्वेशन लिए थे x is equal to t x, तो x is equal to zero आ जाएगी, y is equal to zero आ जाएगी और z is equal to one आ जाएगी, तो वो नॉर्थ पोल आ जाएगा। सेकेंड केस लेते हैं तो t is equal to this, two is equal to x square plus y square is equal to one, और जो x square plus y square होता है वो कोई भी कॉम्प्लेक्स नंबर का मॉडुलस का वैल्यू होता है। तो अब हम लोग एक्स का वैल्यू निकाल सकते हैं, करस्पॉन्डिंग स्फीयर में जो पॉइंट आया सब्सटीट्यूट कर सकते हैं, x is equal to t x आया था तो टी का वैल्यू ये पुट कर देंगे तो इसका वैल्यू निकल जाएगा, वाई का वैल्यू इस तरह डिवाइड कर सकते हैं, जेड का वैल्यू। तो इस प्रकार कोई भी पॉइंट गिवन हो कॉम्प्लेक्स प्लेन में, समथिंग कुछ भी नंबर हो कॉम्प्लेक्स नंबर, तो उसके करस्पॉन्डिंग स्फीयर में पॉइंट निकालना हो तो इस फार्मूला का एक्स कोऑर्डिनेट निकालने के लिए इस फार्मूला का यूज़ कर सकते हैं, वाई कोऑर्डिनेट निकालने के लिए इस फार्मूला का यूज़ कर सकते हैं और जेड कोऑर्डिनेट के लिए। अगर अब दूसरा ये भी होता है कि स्फीयर पे अगर कोई पॉइंट हो तो उसके करस्पॉन्डिंग कॉम्प्लेक्स प्लेन में पॉइंट क्या होगा। If we have the point P x y z to get the corresponding point P, sphere पे कोई पॉइंट पी है, एक्स वाई जेड ए गिवन है, तो अब ये गिवन है, अब स्फीयर पे पॉइंट गिवन है तो हम लोग कॉम्प्लेक्स प्लेन में पॉइंट को निकालना है क्या होगा, तो उसी इक्वेशन का यूज कर सक कर लेंगे जो हम लोग यहाँ पे फाइंड किए थे। X is equal to x by t यहाँ पे हो जाएगा और टी का वैल्यू हमें सॉल्व करके निकाल चुके हैं हम लोग, तो यहाँ से निकाल सकते हैं, एक्स का वैल्यू ये आ जाएगा। तो एग्जांपल के लिए अगर कोई कॉम्प्लेक्स प्लेन में टू प्लस वाई नंबर दिया हुआ है तो उसका करस्पॉन्डिंग जो पॉइंट आएगा स्फीयर पे निकालने के लिए इस फार्मूला का यूज कर लेंगे। एक्स का वैल्यू ये यूज करेंगे, वाई का वैल्यू ये, जेड का वैल्यू ये, मॉड जेड मतलब under root two square plus one square कर लेंगे। तो इस तरह से हम लोग करस्पॉन्डिंग पॉइंट निकाल सकते हैं।
अब हम लोग सेकेंड केस डिस्कस करते हैं। सिमिलरली सेकेंड केस में क्या होगा कि अगर स्फीयर जो है वो प्लेन के पे रखा हुआ है, जैसे टेबल पे एक बॉल रखा हुआ है, तो करस्पॉन्डिंग पॉइंट्स क्या होंगे। Considering the sphere with centre as zero zero half, north pole का कोऑर्डिनेट जो होता है जीरो जीरो वन होता है, तो यहाँ पे जो स्फीयर कंसिडर करना होगा वो उसका जो सेंटर होगा जीरो जीरो हाफ होगा, तब जाके नॉर्थ पोल का जो कोऑर्डिनेट आएगा जीरो जीरो वन आएगा। तो in this case the plane touches the sphere through the origin. तो सिमिलरली यहाँ पे फिर से डिस्कस करेंगे कि कोई इस प्लेन पे एक पॉइंट है तो उसके करस्पॉन्डिंग पॉइंट स्फीयर पे क्या होगा। तो ये just is solution of line and sphere. यहाँ पे जो हम लोग सॉल्व करके एक्स वाई जेड का निकाले वो जस्ट सॉल्यूशन करते हैं। एक लाइन दिया हुआ है, स्फीयर दिया हुआ है, तो दोनों को सॉल्व करके इंटरसेक्टिंग पॉइंट जैसे निकाला जाता है वैसे निकालते हैं। तो सिमिलरली थ्री डी इक्वेशन लिख लिया और फिर वो पॉइंट स्फीयर को सेटिस्फाई करेगा, तो इसमें सॉल्व करते हैं। तो अगर दो केस आता है इसमें भी similarly x equal to T x आता है। यहाँ पे एक डिफरेंस आएगा, हाफ रेडियस लेने से क्या हो रहा है कि एक्स का वैल्यू में Z plus Z bar by two mod Z square plus one आ रहा है, थोड़ा सा डिफरेंस यहाँ पे आया है। तो फार्मूला दोनों का डिफरेंट आएगा क्योंकि स्फीयर मैंने डिफरेंस लिया है, तो करस्पॉन्डिंग पॉइंट आएगा। अब ये तो हम लोग देख रहे थे कि कोई पॉइंट है प्लेन में तो उसके करस्पॉन्डिंग पॉइंट स्फीयर में क्या आएगा, उसका मैथमेटिकल डेरिवेशन, उसका फार्मूला क्या आएगा, वो कैसे निकलेगा। स्फीयर पे कोई पॉइंट है तो उसके करस्पॉन्डिंग पॉइंट क्या आएगा, जो stereographic projection हमें बताता है उसी के हिसाब से, ठीक है। अब एक और चीज़ डिस्कस करते हैं। ये हो सकता है कि कोई कॉम्प्लेक्स प्लेन में कोई लाइन गिवन हो या सर्किल गिवन हो तो उसका प्रोजेक्शन क्या होगा, उसका प्रोजेक्शन रीमान स्फीयर पे क्या होगा। तो इसको विजुअलाइज कीजिए। लाइक जैसे कोई लाइन है तो लाइन को कोई टेबल पे बॉल रखा हुआ है और कोई लाइन लाइक एज ए आप नाइफ ले लीजिए, चाकू ले लीजिए और उसको नॉर्थ पोल के स्ट्रेट में बढ़ते जाएँगे तो स्फीयर को कट करेगा, तो करस्पॉन्डिंग जो प्रोजेक्शन आएगा इसके हिसाब से वो एक सर्किल आएगा। ये ज्योमेट्री हम लोग विजुअलाइज कर रहे हैं। या फिर कोई सर्किल लेते हैं, तो उसका क्या आएगा? जैसे यहाँ पे देख सकते हैं आप, कोई कॉम्प्लेक्स प्लेन है, उस पर एक स्फीयर रखा हुआ है और कॉम्प्लेक्स प्लेन में सर्किल के हर एक पॉइंट के करस्पॉन्डिंग एक पॉइंट मिलेगा स्फीयर। तो उससे क्या होगा कि स्फीयर में एक सर्किल जनरेट हो जाएगा, तो वही इस कॉम्प्लेक्स प्लेन के सर्किल का प्रोजेक्शन आएगा। ये जो सर्किल है वो स्फीयर नॉट पासिंग थ्रू ओरिजिन है। इस तरह डिफरेंट डिफरेंट केस बनेगा। इसका मैथमेटिकल डेरिवेशन देखेंगे हम लोग, क्या आएगा, मैथमेटिकली वैल्यू क्या आएगा। ये तो ज्योमेट्रिकली देख रहे हैं कि इसके करस्पॉन्डिंग ऐसे विजुअलाइज कर रहे हैं, मैथमेटिकली क्या आएगा। या फिर दूसरा केस देखते हैं, सपोज कोई कॉम्प्लेक्स प्लेन पे एक स्फीयर रखा हुआ है और कॉम्प्लेक्स प्लेन में एक लाइन है, तो उसके करस्पॉन्डिंग प्रोजेक्शन क्या आएगा रीमान स्फीयर पे। तो हर एक पॉइंट जो होगा स्ट्रेट लाइन को नॉर्थ पोल से मिलाएंगे तो कहीं स्फीयर को कहीं एक पॉइंट पे कट करेगा। तो ऐसे सारे पॉइंट को अगर मिलाते हैं तो स्फीयर के में जो इंटरसेक्टिंग पॉइंट है वो सारे मिलके एक सर्किल दिखेगा। इसको हम लोग देख सकते हैं यहाँ पे, इसका एनिमेशन भी होता है इस टाइप से, ठीक है। तो हम लोग देखते हैं अब, for all lines and circle in the complex plane C, what is the corresponding structure in the Riemann sphere S? Line given है या सर्किल गिवन है कॉम्प्लेक्स प्लेन सी में, तो उसका करस्पॉन्डिंग स्ट्रक्चर रीमान स्फीयर पे क्या होगा? तो let us consider the general equation of circle in the plane. General equation जो सर्किल का होता है वो होता है a into x square plus y square b x plus c y plus d. इस जनरल इक्वेशन का बहुत जगह यूज होता है। complex analysis में आप mapping पढ़िएगा, बाइलिनियर ट्रांसफॉर्मेशन पढ़िएगा, इन्वर्सन, तो सारे चीज़ों में इस चीज़ का यूज करते हैं, उसका करस्पॉन्डिंग mapping देखते हैं। तो वो चीज़ें आगे हम लोग डिस्कस करेंगे। तो, तो ये जो इक्वेशन है ये लाइन को भी रिप्रेजेंट कर सकता है और सर्किल को भी रिप्रेजेंट कर सकता है। आप सोच रहे होंगे कि लाइन कैसे होगा, तो क्या करेंगे कि जो कॉफिशिएंट है, ये जो सर्किल का इक्वेशन है, ये, ये लाइन और सर्किल कैसे होगा, ये टोटली डिपेंड करेगा कि ए और डी का वैल्यू हम लोग क्या लेते हैं। अगर हम लोग a not equal to zero लेते हैं और d not equal to zero लेते हैं, तो ये जो इक्वेशन है वो circle not passing through origin होगा। A not equal to zero लिए, d is equal to zero लिए, तो सर्किल पासिंग थ्रू ओरिजिन का इक्वेशन होगा। A is equal to zero लिए, d is equal to zero लिए, तो वो straight line passing through origin होगा। A is equal to zero लिए, d not equal to zero लिए, तो straight line not passing through origin होगा। For the Riemann sphere with centre at zero zero and radius one, यहाँ पे एक केस हम देखेंगे, वो वाला केस जो हम लोग फर्स्ट डिस्कस किया था कि रीमान स्फीयर जो है upper half part Riemann sphere का कॉम्प्लेक्स प्लेन के ऊपर है, लोअर हाफ पार्ट नीचे है। तो यहाँ पे, अ, जो नॉर्थ पोल होगा उसका कोऑर्डिनेट जीरो जीरो वन हो जाएगा और सेंटर जीरो ऑरिजिन है, और साउथ पोल का कोऑर्डिनेट जीरो जीरो माइनस वन होगा। तो इसका डेरिवेशन देखते हैं। हम कोई भी सर्किल लिए हैं कॉम्प्लेक्स प्लेन पे, तो उसके करस्पॉन्डिंग प्रोजेक्शन क्या होगा रीमान स्फीयर पे। Let us consider the point z is equal to x y zero on the complex plane C corresponding to the point x y z on the Riemann sphere. Suppose circle का कोई पॉइंट है एक्स वाई जीरो, क्योंकि कॉम्प्लेक्स प्लेन पे है तो उसका कोऑर्डिनेट जीरो होगा, जेड कोऑर्डिनेट, तो उसके करस्पॉन्डिंग पॉइंट एक्स वाई जेड मान लिया। तो हम लोग ये डिराइव कर चुके हैं पहले ही, इसके जो एक्स, एक्स का जो वैल्यू आता है x by one minus z, आप वीडियो को बैक करके देख सकते हैं, वहाँ पे निकाला होगा। Y equal to one minus z, तो वन और टू जो इक्वेशन था वो दोनों को सॉल्व करेंगे। ये जो पॉइंट है वो सर्किल को एक, अ, इक्वेशन जो है उसको सेटिस्फाई करेगा, a x square plus y square b x plus c y plus d. तो एक्स का वैल्यू यहाँ पे रखेंगे, वाई का वैल्यू ये रखेंगे, जे, अ, और जो भी, उम, है वो b x plus c y उसका वैल्यू रखेंगे, plus d equal to zero. और एक्स वाई जेड जो है वो अगेन किस पे लाई करेगा, स्फीयर पे लाई करेगा, क्योंकि सर्किल प्लेन पे लिए हैं तो उसके करस्पॉन्डिंग सारे पॉइंट स्फीयर पे प्रोजेक्ट होंगे, stereographic Projection बोलता है, तो वो इसको सेटिस्फाई करेगा। तो हम लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं कि एक सर्किल और स्फीयर को सॉल्व कर रहे हैं, तो उसके इंटरसेक्टिंग पॉइंट हम लोग इस तरह से सॉ-, निकाला जा सकता है। तो यहाँ पे अगर सेटिस्फाई करेगा तो एक्स प्लस वाई स्क्वायर का वैल्यू जो होगा y minus z square होगा, और हम लोग इस इक्वेशन में इस जगह पे इसकी value y minus z square की value x square plus y square की value y minus z square one minus z square रख सकते हैं। तो वो रखेंगे, आगे सॉल्व करेंगे तो ये आएगा। सॉल्व करने के बाद ये आ रहा है, देख रहे हैं कि ये जो b x plus c y a minus d z a plus d equal to zero आ रहा है। देखने में हमें लग रहा होगा कि ये तो प्लेन का इक्वेशन लग रहा है, थ्री डी स्पेस में प्लेन का इक्वेशन, बट आप सोचिए ऐसा अभी तो हम लोग अब हम ही हमने बताया कि सर्किल का करस्पॉन्डिंग प्रोजेक्शन सर्किल आता है, बट ये प्लेन तो नहीं। यहाँ पे स्फीयर पे प्लेन का जो इक्वेशन आएगा वो क्या देगा? स्फीयर पे एक प्लेन है तो क्या है, स्फीयर पे प्लेन एक सर्किल ही होगा। आप विजुअलाइज कर सकते हैं, आ, कोई प्लेन सर्किल पे, सॉरी, कोई प्लेन स्फीयर पे क्या होगा, एक सर्किल होगा। जस्ट नाइफ से काटिए तो एक प्लेन दिखेगा और लेकिन वो सर्किल की तरह दिखेगा। तो दैट्स वाई यहाँ पे ये प्लेन का इक्वेशन आया सॉल्व करने पे। तो डिफरेंट डिफरेंट जो केस है तो उसके करस्पॉन्डिंग प्रोजेक्शन देखते हैं। A not equal to D not equal to zero, तो ये जो है सर्किल नॉट पासिंग थ्रू ऑरिजिन है, तो इसके करस्पॉन्डिंग स्ट्रक्चर जो होगा वो नॉट पासिंग थ्रू ऑरिजिन होगा एंड जीरो जीरो वन। इसके करस्पॉन्डिंग स्ट्रक्चर जो होगा वो नॉर्थ पोल से पास भी नहीं करेगा और ऑरिजिन से भी पास नहीं करेगा। और दूसरा case A not equal to zero, D equal to zero, circle corresponding structure इस सर्किल का जो होगा not passing through origin and not passing through the south pole होगा। अगर हम लेते हैं A is equal to zero, D not equal to zero, यानी ये जो है स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन आ जाएगा, क्योंकि coefficient x square plus y square का जीरो कर दिया तो स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन आ जाएगा और नॉट पासिंग थ्रू ऑरिजिन है तो यहाँ पे उसके करस्पॉन्डिंग प्रोजेक्शन क्या आएगा, यहाँ पे सारे लाइन के सारे पॉइंट से एक प्रोजेक्शन पॉइंट मिलेगा और सारे करस्पॉन्डिंग पॉइंट्स को अगर मिलाते हैं तो वो एक सर्किल ही मिलता है। जैसे यहाँ पे हम विजुअलाइज कर सकते हैं, लाइन है इसके सारे पॉइंट से मिलाएं तो स्फीयर पे एक सर्किल मिल रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं आप। अगर A equal to zero, D equal to zero लिए तो फर्स्ट इक्वेशन जो हो जाएगा वो स्ट्रेट लाइन बन जाएगा, पासिंग थ्रू ऑरिजिन बन जाएगा। तो जो करस्पॉन्डिंग स्ट्रक्चर आएगा इस केस में वो आएगा, सर्किल आएगा, but not passing through origin but passing through south pole and north pole. वो कैसे? तो यहाँ पे कोई लाइन है, उसके करस्पॉन्डिंग पॉइंट क्या करते हैं, जस्ट स्ट्रेट लाइन है, एक वायर की तरह है, उसको बेंड कर देंगे, बेंड कर देंगे तो एक सर्किल बन जाएगा वो जो कि नॉर्थ पोल को टच करेगा और साउथ पोल को टच करेगा। तो north pole and north pole zero zero one and south pole zero zero minus one.
ठीक है, एक केस और हम लोग यहाँ अब डिस्कस करते हैं, ये stereographic projection का ही पार्ट है। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन अराइज हो सकते हैं क्या कि, अ, अ, कॉम्प्लेक्स प्लेन में दो पॉइंट के बीच कोई डिस्टेंस आ रहा है तो उसके करस्पॉन्डिंग जो पॉइंट मिलेंगे रीमान स्फीयर में, वहाँ पे उसके करस्पॉन्डिंग डिस्टेंस क्या होंगे, उसका डेरिवेशन, या फिर ये आप रिसर्च प्रॉब्लम भी stereographic projection का यूज हुआ है तो उसमें कोई क्यूब ले लें, उसका वर्टेक्स स्फीयर पे हो तो उसके करस्पॉन्डिंग कॉम्प्लेक्स प्लेन पे उसका करस्पॉन्डिंग पॉइंट्स क्या मिलेंगे, उसका करस्पॉन्डिंग प्रोजेक्शन क्या होगा, ये सारे चीज़ें आप बुक्स में देख सकते हैं। वशिष्ठा के बुक में ये प्रॉब्लम दिया हुआ है, और कॉनवे देख सकते हैं, कॉनवे का बुक काफ़ी स्टैंडर्ड बुक है। अल्फ्रोस जो फर्स्ट नोबेल विनर थे फील्ड मेडलिस्ट, उनकी बुक देख सकते हैं। तो देखते हैं कि distance D Z Z between P dash जो पॉइंट है stereographic projection of Z and Z dash, complex plane में कोई पॉइंट, दो पॉइंट लिए हैं जेड एंड जेड डैश, तो उसके करस्पॉन्डिंग दो प्रोजेक्शन पॉइंट स्फीयर पे मिलेगा, तो उसके बीच का डिस्टेंस यहाँ पे चेक करना है। तो let the stereographic projection of Z be P X Y Z on sphere and Z dash be P dash X Z Y dash, उसका कोऑर्डिनेट है रीमान स्फीयर पे। तो इसका डिस्टेंस हमें फाइंड आउट करना है, डी जेड जेड डैश उसी को हम लोग बोल रहे हैं। तो डिस्टेंस फार्मूला हम लोग थ्री डी स्पेस में जानते हैं, ये होता है। तो यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो, अ, होल स्क्वायर आएगा, ये पॉइंट भी रीमान स्फीयर को सेटिस्फाई करेगा और रीमान स्फीयर यूनिट स्फीयर है तो इसका वैल्यू वन हो जाएगी और इसकी वैल्यू भी वन आ जाएगी, X dash square plus Y dash square plus Z dash square की वैल्यू वन आ जाएगी। तो ये इतना आएगा। उसके बाद एक्स और एक्स डैश का वैल्यू जो भी करस्पॉन्डिंग पॉइंट हम लोग देखे थे फर्स्ट केस में, वो सारे वैल्यू पुट करेंगे तो जो डिस्टेंस फार्मूला आएगा ये आएगा। यानी आपको कोई कॉम्प्लेक्स प्लेन में दो पॉइंट मालूम है जेड और जेड डैश, उसका कोऑर्डिनेट मालूम है एक्स वाई जीरो टर्म में, तो उसके करस्पॉन्डिंग रीमान स्फीयर पे जो पॉइंट आएगा उसका जो डिस्टेंस निकालना है उसके लिए ये फार्मूला का यूज़ कर सकते हैं, two into Z minus Z dash upon one plus mod Z square one plus mod Z dash square का पावर हाफ। अगर एक और केस देखें कि अगर यहाँ पे एक पॉइंट इन्फिनिटी पे ले लें, एक पॉइंट कोई कॉम्प्लेक्स प्लेन ले लें, उसके करस्पॉन्डिंग प्रोजेक्शन जो आ रहा है पॉइंट इन रीमान स्फीयर, वहाँ पे उसका डिस्टेंस क्या होगा। तो इन्फिनिटी हमें पता है कि नॉर्थ पोल होता है उसका करस्पॉन्डिंग पॉइंट, और जेड का हम लोग जानते हैं कोई समथिंग पॉइंट आएगा एक्स वाई जेड, तो इसका जो डेरिवेशन यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ पे जो इन्फिनिटी के करस्पॉन्डिंग एक्स वाई जेड का वैल्यू हो जाएगा X dash Y dash Z dash का वैल्यू ज़ीरो ज़ीरो वन होगा। तो यहाँ पे जीरो जीरो एक्स डैश के जगह जीरो और वाई डैश के जगह पे जीरो और जेड डैश की जगह वन पुट करेंगे तो इसकी जो सॉल्व करने के बाद वैल्यू आएगी two minus two into Z Z dash आएगी, और उसकी वैल्यू हम लोग पुट कर देंगे, सॉल्व करेंगे तो करस्पॉन्डिंग इन्फिनिटी और कॉम्प्लेक्स प्लेन के पॉइंट, एक पॉइंट के बीच का डिस्टेंस के करस्पॉन्डिंग जो पॉइंट आ रहा है रीमान स्फीयर पे, उसके बीच का करस्पॉन्डिंग डिस्टेंस का जो वैल्यू आएगा वो आएगा two upon under root mod Z square plus one. तो यहीं पे इस टॉपिक को कंक्लूड करते हैं। और भी बहुत सारे क्वेश्चंस जो हैं आप बुक्स में देख सकते हैं, एक्सरसाइज में दिए होंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा and comment, subscribe my channel and also comments any topic related to real analysis, complex analysis, topology. I will discuss in next video in this channel and further topics of complex analysis. Thank you.